और DPP नंबर 11 अपनी नोट्स वाली है। नोट्स पे एक बार आपको रिवाइज करवा देता हूं फटाफट से। DPP नंबर 11 जो है वो नोट्स वाली है। मैं बता देता हूं टोटल नोट्स जो हैं, टोटल नोड क्या होता है जहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जीरो हो, टोटल नोड जो है वो एन है ना, एन माइनस वन होता है, है ना, एन माइनस वन होता है। एंगुलर नोड जो है वो, वो एल होती है, और रेडियल नोड जो होती है बच्चों, रेडियल नोड्स वो N minus L minus one होती है। चलिए तो क्वेश्चन करते हैं, है ना, हो गया होगा question for an element with, करिए फटाफट से बच्चों। बेटा स्कोर के हिसाब से मिलेगी, अप टू हंड्रेड परसेंट लिखा हुआ है ना, तो स्कोर के हिसाब से मिलेगी बेटा। हाँ भाई देखें question, for an electron with n is equal to three one radial node. तो देखें यहाँ पे वन रेडियल नोड है, रेडियल नोड मतलब n minus L minus one is equal to one बोला है, जहां पे n is equal to three है तो three minus L minus one is equal to one लिखा है, तो L की वैल्यू यहाँ से वन आ जाएगी। इसका मतलब L की वैल्यू वन है, मतलब ये P सब शेल है। पहला ही क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा लेवल का हो गया है। और P सब शेल के लिए angular momentum under root of आपको पता होगा L plus one into L H upon two pi formula होता है, जहां पे आप L की वैल्यू वन रखोगे तो आंसर सी कलकत्ता आ जाएगा। चेक करके देखें, चेक करके देखें, पहला ही क्वेश्चन थोड़ा सा घातक हो गया है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इजी इजी क्वेश्चन है, फटाफट से करें। हाँ भाई, नोडल सेंटर सबका एक होगा, nucleus is the nodal centre, nodal centre सबका एक होगा, nucleus is the nodal centre, है ना, nucleus is the nodal centre, ठीक है, वो सेंटर जहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जीरो हो, तो nucleus is the nodal centre. चलिए नेक्स्ट, नोडल प्लेन बताने हैं, मतलब angular node, nodal plane is angular node. चलिए इजी है क्वेश्चन, बहुत इजी है, सॉल्व करें फटाफट से।
इजी क्वेश्चन है, सॉल्व करें। हाँ भाई, पी पी के लिए एल की वैल्यू वन होती है, इसलिए एंगुलर नोड मतलब कि नोडल प्लेन कितना होगा बच्चों, वन होगा। आंसर ए आगरा हो जाएगा, चेक करके देखें। हाँ भाई आयुष पढ़ाएंगे ना, पर उस टाइम पढ़ाएंगे, है ना। चलिए radial node three S and two P के लिए फॉर्मूला यूज करें, रेडियल नोड बताना है, फॉर्मूला यूज करें बेटा, फॉर्मूला यूज करें। हाँ भाई, रेडियल नोड का formula three N sorry N minus L minus one होगा, ठीक है। तो थ्री एस के लिए लिखेंगे एन की वैल्यू थ्री, एल की वैल्यू जीरो, तो रेडियल नोड टू हो जाएगा, फॉर्मूले में रखेंगे तो। टू पी के लिए एन की वैल्यू टू, एल की वैल्यू वन, तो वैल्यू जीरो आ जाएगी। तो two and zero answer A Agra हो जाएगा बच्चों, आंसर ए आगरा हो जाएगा। मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बच्चों। चलिए टाइमर ऑन है। स्फेरिकल नोड मतलब रेडियल नोड, स्फेरिकल नोड मतलब रेडियल नोड बताना है बच्चों, स्फेरिकल नोड मतलब रेडियल नोड बताना है, स्फेरिकल नोड मतलब रेडियल नोड बताना है। हाँ भाई देखें यहाँ पे which of the following orbitals has have one spherical node, one spherical node बताना है, तो वैल्यू वही रखेंगे अपन यहाँ पे। देखें n minus L minus one फॉर्मूले में रखते जाएंगे तो one minus minus one minus zero minus one is equal to zero, अपने को वन निकालना है, two minus zero minus one is equal to one, ये आंसर हो जाएगा। बाकी और भी चेक कर लेते हैं, two minus one minus one zero नहीं होगा, three minus one minus one is equal to one, ये भी हो जाएगा। इसके दो आंसर होंगे बच्चों, बी एंड डी, चेक करके देखें सभी बच्चे फॉर्मूले में रखेंगे। चलिए बच्चों next question, question number six solve करेंगे। क्वेश्चन नंबर हाँ भाई, the number of nodal plane in a P X, P X वही पी एक्स के लिए एल की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। रिपीटेड क्वेश्चन है, वन आंसर आ जाएगा बेटा, ए आगरा, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फटाफट से, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Sum of angular node and radial node, मतलब टोटल नोड हो गया, डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करें N minus one. Sum of angular node and radial node पूछा है, डायरेक्ट मतलब टोटल नोड हो गया, टोटल नोड में डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करें। हाँ बेटा फॉर्मूला यूज करेंगे तो फोर माइनस वन, क्योंकि total node N minus one होती है, आंसर थ्री हो जाएगा, सी कलकत्ता। क्लियर, फॉर्मूला यूज करोगे इजीली हो जाएगा, है ना। Next question, question number eight solve करेंगे। किसके अंदर दो दो नोडल प्लेन है, किसके अंदर दो दो नोडल प्लेन है, किसके अंदर दो दो नोडल प्लेन है? हाँ भाई, which of the following pair of orbital possess two nodal plane, दो नोडल प्लेन बी बॉम्बे, है ना, क्योंकि देखो पी में एक नोडल प्लेन होता है, डी में दो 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 एक दो जीरो और दो, डी जेड स्क्वायर में कोई नोडल प्लेन नहीं होता है, उसके लिए नोडल कौन डिफाइन करते हैं बेटा, है ना। Next question, question number nine solve करेंगे फटाफट से, स्पीड बढ़ाएं थोड़ी सी। The number of radial node of three S and two P orbitals are, three S और टू पी ऑर्बिटल के, है ना, हो गया ये क्वेश्चन रिपीटेड है, टू और जीरो अपन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फटाफट से। Electron density between one S and two S, one S और टू एस के बीच में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की क्या पोजीशन होगी, जल्दी बताएं, बताएं फटाफट से। वन एस और टू एस के बीच में, हाँ भाई जीरो होगी, क्योंकि वन एस और टू एस के बीच में आप क्या डिफाइन करोगे, रेडियल नोड डिफाइन करोगे ना बेटा, रेडियल नोड डिफाइन करोगे तो जीरो हो जाएगी वन एस और टू एस के बीच में इलेक्ट्रॉन क्लाउड जीरो, है ना। जब भी तो वो सेपरेट होंगे और हम बोल पाएंगे कि ये वन एस है और ये टू एस है। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे फटाफट से। Two P three P orbital has, three P orbital में क्या होगा चेक करके बताएं फटाफट से।
हाँ भाई, थ्री पी ऑर्बिटल के अंदर थ्री पी, तो एन की वैल्यू थ्री है, एल की वैल्यू वन है, तो वन तो इसकी एंगुलर नोड हो जाएगी और वन ही इसकी स्फेरिकल नोड हो जाएगी, फॉर्मूले में रखेंगे तो, तो one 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 spherical one angular node, answer C Calcutta. DPP number eleven complete होती है।